दोस्तों, अगर आप भी Excel से रिलेटेड जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या फिर जा रहे हैं किसी Interview पे, तो ये वीडियो आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। दोस्तों, अक्सर Interview का सबसे पहला सवाल होता है कि क्या आपको Vlookup लगाना आता है या फिर क्या आपको Vlookup अप्लाई करना आता है। अब ऐसे में सोचने वाली बात है कि Vlookup इतना इम्पोर्टेंट क्यों है, क्यों ज़्यादातर पूछा जाता है Interview के दौरान कि क्या आपको Vlookup आता है। तो दोस्तों, Vlookup का क्या फ़ायदा है? तो सिंपल और आसान भाषा में अगर मैं आपको जवाब दूं तो ये है कि अगर आपके पास कोई बड़ा डेटा है या फिर कोई Large Data है तो उसमें Vlookup की मदद से आप डेटा को आसानी से एनालाइज कर सकते हो। एग्जाम्पल के लिए आप देख पा रहे हैं कि मेरे पास यहाँ पे एक डेटा अवेलेबल है जो कि कुछ यहाँ पे मेंबर्स का, कुछ एम्प्लॉयज़ का डेटा है। अब ऐसे में अगर सुपरवाइज़र मेरे पास आता है और वो मुझे कोई भी पार्टिकुलर आईडी नंबर देता है, जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आईडी नंबर है, नेम है, फादर्स नेम, एज और भी चीज़ें, तो कोई भी पार्टिकुलर आईडी मुझे देता है और मुझसे उसकी डिटेल्स मांगता है, तो क्या होगा? या तो आप ये करें कि आप एक एक करके यहाँ नीचे जाएं और ढूंढें उस बंदे का डेटा, या फिर आप Vlookup की मदद से आप सिंपली यहाँ पे उसकी आईडी नंबर आप यहाँ पे पुट करें। जैसे मैंने किया 1032 और जैसे मैं एंटर क्लिक करूँगा आप देखेंगे यहाँ पे उस आईडी से रिलेटेड डेटा यहाँ पे आ जाएगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं 1032, यहाँ से मैच कर लेते हैं, जो कि सोनू का डेटा है जिसका फादर्स नेम ये है और एज और बाकी चीज़ें भी आप यहाँ से मैच कर सकते हो। सेम लाइक अगर यहाँ पे हम कुछ और भी चीज़ें डालते हैं, जैसे 1040 हमने डाला तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डेटा जो है वो अपडेट हो गया। यहाँ पे क्या है 1040 पिंटू, मिस्टर संजय वगैरह वगैरह जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ पे आ गई है। तो अभी ये जो चीज़ें अप्लाई हो रही हैं ये अप्लाई हो रही हैं Vlookup की मदद से। यहाँ पे हमने लगाया है Vlookup का formula, और जिसकी वजह से अगर आपकी कंपनी में 1000, 2000, 4000 जितने भी लोग काम कर रहे हैं, आपको सिंपली वहाँ पे एक आईडी नंबर डालना है और उसकी पूरी डिटेल्स आपके सामने आ जाएगी बहुत ही आसानी से। तो इसी तरीके की चीज़ें करने के लिए Vlookup फॉर्मूले का यूज़ किया जाता है। तो सीखते हैं कि इसे कैसे अप्लाई किया जाए। तो सिंपली क्या करना है कि यहाँ पे इसको मैं कर रहा हूँ डिलीट, यहाँ पे आते हैं इसको कर देते हैं डिलीट। आईडी नंबर की जगह हम कोई सी भी एक पार्टिकुलर आईडी यहाँ पे दे देते हैं, जैसे 1033 एंटर कर लेते हैं। अब आते हैं नेम पे। तो नेम पे जाने के बाद कोई भी formula शुरू करने से पहले इंपॉर्टेंट है कि आप यहाँ पे पुट करो इक्वल। ध्यान देना है आपको, क्या करेंगे इक्वल। फिर हमने किया V L double O K U P यानी कि Vlookup. अब आप दो चीजें कर सकते हैं, या तो आप शिफ्ट को होल्ड करें और 9 प्रेस करें जहां पे ब्रैकेट, ब्रैकेट होता है तो ब्रैकेट स्टार्ट हो जाएगा, या फिर जो टैब की होती है कैप्स लॉक के ऊपर, अगर सिंपली आप उसे प्रेस करते हैं तो formula शुरू हो जाएगा। अब सबसे पहले आपसे पूछ रहा है lookup value. Lookup value, lookup value वो होता है जिसके आधार पर आप Vlookup अप्लाई करना चाहते हो। जैसे कि हमारा आधार है यहाँ पे 1033, कि हमने यहाँ पे 1033 लिखा, आईडी लिखी तो हमें पूरा डेटा मिल जाए, हमने कोई सी भी आईडी लिखी तो हमें डेटा मिल जाए। तो हमारी लुकअप वैल्यू हुई ये वाली सेल।
अब हम प्रेस करेंगे कोमा। अभी हमसे पूछेगा टेबल अरे। टेबल अरे मतलब आपका डेटा, जहां से आप जो भी डेटा फाइंड आउट करना चाह रहे हैं वो आपकी टेबल कहाँ पे। तो ये है हमारी टेबल। तो यहाँ से लेके जो भी आपकी पूरी टेबल है उसको आप सेलेक्ट कर लो, ठीक है। तो हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया इसको। सेलेक्ट करने के बाद ये अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कोमा करना है। इसके बाद ये पूछेगा कॉलम इंडेक्स नंबर। अब आप यहाँ पे ध्यान देना कि ये जो नेम है, पहला कॉलम हो गया आईडी नंबर का कॉलम, आपको पता होगा अच्छे से, ये कॉलम ए कॉलम बी यानी कि column number one column number two. तो यहाँ पे जो हमारा टेबल हमने यहाँ से सेलेक्ट किया है, तो पहले कॉलम में है आईडी नंबर और दूसरे कॉलम में है नेम। तो हम यहाँ पे डालेंगे टू क्योंकि वो दूसरे कॉलम में है, और कोमा अप्रोक्सीमेट मैच के लिए हम यहाँ पे डाल देंगे जीरो और ब्रैकेट को करेंगे क्लोज। शिफ्ट को होल्ड करके जीरो आप प्रेस करो, यहाँ पे ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा। प्रेस किया एंटर और आप देखेंगे जो 1033 आईडी है वो किसकी है, यहाँ पे मोनू की आईडी है, जैसे कि यहाँ पे आ गया। सेम लाइक जैसे हमने यहाँ पे अप्लाई किया वैसे हमें और भी जगह अप्लाई करना है। तो अब बहुत ही सिंपल है क्योंकि आप सीख गए हैं इसे। तो इक्वल vlookup हमने डाला, टैप किया, फॉर्मूला शुरू हो गया। लुकअप वैल्यू आईडी के बेस पे, तो आईडी डाला हमने, कोमा। अब टेबल अरे अप्लाई करने के लिए हम यहाँ पे शॉर्टकट यूज करेंगे। देखो आपको क्या करना है, 1021 को सिलेक्ट करना है, उसके बाद कंट्रोल की को होल्ड करना है, होल्ड यानी दबा के रखना है, फिर शिफ्ट को दूसरी उंगली से दबा के रखना है, दोनों की को आपको एक साथ होल्ड करना है और जो आपकी राइट एरो की है पहले उसे प्रेस करना है, तो आगे तक जहां भी जहां तक भी आपका डेटा होगा वहां तक सेलेक्ट हो जाएगा। और जैसे आप डाउन एरो की करोगे ऑटोमेटिकली जहां तक आपका डेटा होगा वहां तक सेलेक्ट हो जाएगा। फिर आप यहाँ पे प्रेस कर दो कोमा, जैसा कि हमने लास्ट टाइम किया था। अब कॉलम इंडेक्स नंबर ध्यान देना है आपको, फादर्स नेम, कॉलम नंबर वन क्या है हमारा आईडी नंबर, कॉलम टू है नेम, कॉलम थ्री है फादर्स नेम। तो यहाँ पे कॉलम नंबर क्या है थ्री, वन टू थ्री। तो हमने डाला कोमा किया, यहाँ पे प्रेस कर दिया जीरो और ब्रैकेट क्लोज, प्रेस किया एंटर। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये है मिस्टर मोनू और यहाँ पे इनका फादर्स नेम है मिस्टर रणधीर। इसी के साथ अब हम निकालेंगे इनकी एज। तो यहाँ पे सेम आई इक्वल किया, हमने यहाँ पे लगा दिया vlookup, टैप किया और दोबारा से वही एक्टिविटी करनी है, आईडी नंबर चूज करना है as a lookup value, comma table array में फिर शॉर्टकट आप अप्लाई करोगे, कंट्रोल शिफ्ट पहले राइट एरो की फिर डाउन एरो की, ठीक है। फिर हम करेंगे कोमा, इस बार हमारा कॉलम नंबर होगा फोर और कोमा और क्या हमने जीरो। तो देख लेते हैं age, column number one two three और ये फोर, ब्रैकेट कर दिया क्लोज, प्रेस किया हमने यहाँ पे एंटर। अब यहाँ पे आ जाते हैं डेस्टिनेशन पे, सेम वही चीज़ है, इक्वल किया vlookup, ठीक है। तो इसको हम फटाफट अप्लाई कर लेते हैं। यहाँ पे लुकअप वैल्यू यही आ गई हमारी, कॉलम और टेबल अरे यहाँ पे आए हम, control shift right and down arrow की, कोमा फाइव कोमा जीरो, फाइव हमारा कॉलम नंबर हो गया, कोमा जीरो किया और हम कर देंगे एंटर। यहाँ पे ये आ गया डेस्टि जो इसका डेजिग्नेशन है।
और यहाँ पे लास्ट हम सैलरी के लिए भी vlookup लगा देंगे। ये हमने किया, Vlookup वैल्यू हमारी ये हो गई और ये हमने किया यहाँ पे control shift right and down arrow key, comma six comma zero and bracket close, then press enter. अब आप देख पा रहे हैं कि हमने सब पे vlookup यहाँ पे अच्छे तरीके से अप्लाई कर दिया है। अब जैसे मैं यहाँ पे आईडी चेंज कर रहा हूँ चेक करने के लिए, तो यहाँ पे हमने किया 1021 आईडी नंबर, प्रेस किया एंटर। आप देखिए यहाँ पे 1021 जो आईडी नंबर है उसको डेटा को हम चेक कर लेते हैं एक बार। तो name Amit, father's name mister Rampal और यहाँ पे एज आ गई 45, मैनेजर एंड 50,000। और किसी का भी चेक कर लेते हैं, डालते हैं 1025, प्रेस किया एंटर। तो यहाँ पे ये आ गया Jai, mister Ravindra 25, helper and 10,000। तो ये था दोस्तों Vlookup formula जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है एंड Interview में सबसे पहला सवाल ज़्यादातर यही पूछा जाता है कि भाई क्या आपको Vlookup लगाना आता है, मतलब Excel में इतना आता है। एक्चुअली Vlookup जो है वो एक अपर लेवल formula होता है जो इसलिए पूछा जाता है जिससे एनालाइज हो जाता है कि हाँ भाई आपको Excel में काम करना आता है। तो इसलिए मोस्ट आस्क्ड क्वेश्चन होता है Vlookup। तो ये था दोस्तों Vlookup function. I hope कि वीडियो आपको क्लियर हुआ हो, कॉन्सेप्ट समझ में आया हो। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें, साथ ही कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you.